Hello everyone and I welcome you again for the sessions of issue of shares. देखिए, हम अभी तक class 12 की जो Company Accounts से रिलेटेड हमारे पास Issue of Share Capital नाम का जो Chapter है, इसमें हम बहुत सारा थ्योरेटिकल कंसेप्ट इसके रिगार्डिंग, शेयर्स के रिगार्डिंग कंप्लीट कर चुके हैं। फाइनली अब हम हमारे इस Chapter में एक स्टेप आगे बढ़ते हैं और आज देखेंगे कि किस तरीके से प्रैक्टिकली हम Issue of Shares को अगर अकाउंटिंग टर्म्स में हमें रिकॉर्डिंग करनी हो हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, तो वो किस तरह से Journal entries की फॉर्म में रिकॉर्डिंग होगी। मतलब आज हम आगे और बढ़ रहे हैं नेक्स्ट स्टेप, ताकि हम और नजदीकी से जान सके, पहचान सके कि किस तरह से Journal entries की जाती हैं। बाकी जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे हमारे पास और नए कंसेप्ट जो हैं वो थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी, जो कि प्रैक्टिकल बेस्ड होंगी, वो भी हमारे पास थ्योरीज आती चली जाएंगी। देखिए, Journal entries Issue of Share से रिलेटेड समझने से पहले हम एक छोटे से कंसेप्ट को समझते हैं, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखिए, हमने एक फेस वैल्यू नाम का कंसेप्ट सुना है, समझा है, जैसे at the rate of 10 each या रुपीज 100 ईच। तो जो ये डिनोमिनेशंस होती हैं शेयर्स की, इन्हें हम बेसिक वैल्यू या फेस वैल्यू के नाम से जानते हैं। अब एक कंपनी जो है वो दो तरीके से शेयर्स को इशू कर सकती है। एक तो थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से हमने how a company can issue the shares, ways of issuing the shares, हमने वो पब्लिक सब्सक्रिप्शन के वेरियस स्टेप्स पढ़े हैं, है ना। एप्लीकेशन मनी रिसीव करना, अलॉटमेंट मनी, अलॉटमेंट ड्यू करना या अलॉटमेंट मनी रिसीव करना, फिर उसके बाद हमने वो मिनिमम सब्सक्रिप्शन वाला पॉइंट भी पढ़ा, देन उसके बाद हमने how to make calls वाला कंसेप्ट भी सब पढ़ा, ठीक है। अब हम देखते हैं प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से एक कंपनी जो है वो किस प्राइस पर अपने शेयर्स को इशू कर सकती है। याद रखिए, मैंने बोला है किस प्राइस पर अपने शेयर को इशू कर सकती है। देखो, अगर, अगर फेस वैल्यू के बराबर ही इशू प्राइस रखा जाए, इशू प्राइस रखा जाए, मैंने यही बोला था ना कि किस प्राइस पर शेयर्स को इशू कर सकती है कंपनी, तो वो इशू प्राइस बन गया, ठीक है। कंपनी अगर फेस वैल्यू के बराबर ही रखती है अपना इशू प्राइस, 10 रुपए वाले शेयर्स अगर कंपनी 10 रुपए के हिसाब से ही इशू कर रही हो तो इसको इशू at P A R, par, par का मतलब होता है ना बराबर, तो इसे इशू एट पार बोला जाता है। ठीक है, एक कंसेप्ट होता है जब आपकी फेस वैल्यू दस है लेकिन आप इशू बारह के हिसाब से कर रहे हो, तो वो केस कौन सा बन गया? When your face value is less than your issue price. यही कंसेप्ट होता है ना कि इशू प्राइस ज्यादा है, ये लेस देन वाला साइन या मोर देन वाले साइन जो होते हैं वो बेसिकली कैसे लगते होते हैं, जिसकी जो छोटा हो उसकी तरफ मुंह बंद आता होता है। तो ये देखो ये साइन ये बन गया कि फेस वैल्यू जो है वो कम है, इशू प्राइस जो है वो ज्यादा है। तो इसका मतलब हम दस रुपए वाली चीज को बारह रुपए में अगर इशू कर रहे हैं तो ये जो टू रुपीज हमारे पास एक्स्ट्रा है, इस एक्स्ट्रा को हम प्रीमियम बोलते हैं। इस एक्स्ट्रा को हम प्रीमियम के नाम से जानते हैं। प्रीमियम का मतलब भी एक्स्ट्रा ही होता है ना। तो इसे क्या बोलते हैं? इसे इशू एट प्रीमियम बोला जाता है। ठीक है, तो अब जो बेसिकली हमने Journal entries समझनी है, आज का सेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो आपने जरूर इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से सुनना और समझना है कि जो ये Journal entries हैं वो एट पार और एट प्रीमियम से रिलेटेड हल्का सा डिफरेंस आता है दोनों में, लेकिन अदरवाइज बहुत ही कॉमन और बहुत ही आसान सी Journal entries रहती हैं। तो अब आज जो मैं आपके साथ एक केस डिस्कस करूंगी या जो आपको समझाऊंगी Journal entries, वो मैं इशू एट पार को एक बार ध्यान में रखते हुए आपको Journal entries करना समझाऊंगी। ठीक है, तो चलिए अब हम देखते हैं कि ये इशू एट पार के केस में किस तरह से Journal entries की जा सकती हैं। लेकिन उससे पहले फिर से एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। देखो, अगर आपने किसी स्कूल में एडमिशन किया लिया तो आपको सबसे पहले क्या पे करना पड़ा? आपको एडमिशन, एडमिशन फी पे करनी पड़ी। ठीक है, एडमिशन फी पे करने के बाद आप पर आगे आने वाली रेस्ट जितनी भी इंस्टॉलमेंट्स हैं, मतलब तीन तीन महीनों बाद वो जो स्कूल की फी पे की जाती होती है, वो रेस्ट इंस्टॉलमेंट्स जो हैं वो आफ्टरवर्ड्स आप पर ड्यू हुई ना, आफ्टरवर्ड्स ड्यू हुई और आपने फिर उसकी पेमेंट की। तो अब अगर आप इस बात को एक स्कूल के पॉइंट ऑफ व्यू से समझो तो एडमिशन फी पहले कैश की फॉर्म में रिसीव होती है स्कूल को, है ना। फिर उसके बाद स्कूल हर इंस्टॉलमेंट को ड्यू कर देता है। कहता है ना कि इस महीने की ये नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट जो है वो दस तारीख तक जमा हो जानी चाहिए, इस महीने की फीस दस तारीख तक जमा हो जानी चाहिए, अगर जो बच्चा नहीं जमा करवाएगा तो उसे फाइन पड़ेगा। ऐसा कंसेप्ट होता है ना, तो वो पहले बता दिया जाता है ना, पहले ड्यू हो जाती है, फिर बाद में बच्चे पे करते होते हैं। तो यहाँ पर कंपनी के केस में भी ऐसा ही कुछ कंसेप्ट है सिमिलर सा। आपके साथ मैंने डिस्कशन की थी जब लास्ट कुछ सेशंस में, तो मैंने आपको बताया था कि कंपनी अपनी सारी की सारी फेस वैल्यू इकट्ठी नहीं मंगवाती है। पहले वो सबसे पहले एप्लीकेशन मनी रिसीव करती होती है, उसके बाद जो जिक्र आता है वो अलॉटमेंट मनी का आता है, और उसके बाद सब्सीक्वेंट जो और चीजें आती हैं उन्हें हम कॉल्स के नाम से जानते हैं। ये एक हल्का सा कंसेप्ट जब हमने पब्लिक सब्सक्रिप्शन वाला कंसेप्ट सुना था, समझा था, तब भी हमारे पास यही कुछ कंसेप्ट्स आए थे, ठीक है। तो अब देखो बहुत ही ध्यान से, सपोज करो कि आप टेन रुपीज के हिसाब से शेयर इशू कर रहे हो, आपने थ्री रुपीज एप्लीकेशन पर मंगवा लिए, थ्री रुपीज अलॉटमेंट पर मंगवा लिए, और रेस्ट जो था कॉल्स उसे आपने दो कॉल्स में बांट लिया। तो एक फर्स्ट कॉल बन गई और एक सेकंड कॉल बन गई। अब फिर से सपोज करो ये टू टू रुपीज की कॉल बन गई, ठीक है, सपोज ये टू टू रुपीज की कॉल बन गई, तो आप देखो three plus three six, six plus two eight, eight plus two ten, तो आपका ये टेन रुपीज फेस वैल्यू बन गया। अब ये कौन सा केस बन गया कि जब जितना फेस वैल्यू थी उतने के हिसाब से ही आपने इशू किया, तो ये आपका एट पार वाला केस बन गया, ठीक है। अब इसकी Journal entries कैसे करनी है, सिर्फ एक एप्लीकेशन मनी ऐसी अमाउंट होती है जो कंपनी पहले रिसीव कर लेती है, बाकी आने वाली अलॉटमेंट्स, अलॉटमेंट एंड कॉल्स, ये आने वाली चीजें हमेशा कंपनी पहले ड्यू करती है फिर रिसीव करती है, ठीक है। जैसे मैंने यहां आपको एक एग्जांपल देकर समझाया था कि पहले स्कूल एडमिशन फी रिसीव कर लेता है, बाकी जो इंस्टॉलमेंट्स होती हैं, बाकी साल में जो और उसने स्कूल फी चार्ज करनी होती हैं वो पहले ड्यू होती हैं और बाद में रिसीव की जाती हैं। अब समझते हैं हमारी Journal entries.
सबसे पहले तो आपने एक कंसेप्ट हमेशा दिमाग में रखना है, जैसे आपने क्लास 11 में परफॉर्मा सीखा था Journal entries का, वो आपने जरूर बनाना ही बनाना है। वो गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है कि आप वो परफॉर्मा ना बनाओ, बिना परफॉर्मे के ही आप Journal entries लिख दो। जैसे मैंने जब पार्टनरशिप के सेशंस आपको करवाए थे तब भी मैंने ये बोला था कि चाहे एक ही जर्नल एंट्री क्यों नहीं हमने पास करनी है, लेकिन हमने वो परफॉर्मा जरूर बनाना है। तो यहां पर भी ऐसा ही कुछ कंसेप्ट है। Date, particulars, ledger folio, debit credit, या फिर हम जैसे अमाउंट अमाउंट लिखते होते हैं। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले डेट कॉलम में जो स्पेसिफिक डेट होंगी वो आएंगी, वो हम क्वेश्चंस जब करेंगे तब आपको किस तरह से लिखनी है डेट्स वो सब पता चल जाएगा। नॉर्मली ज्यादातर दी नहीं होती हैं तो हम सीधा क्वेश्चन मार्क ही लिखते होते हैं। अब मैंने आपको क्या बोला, एप्लीकेशन मनी मान लो तीन रुपए है। मैं आपको जो जर्नल एंट्री समझाने वाली हूं ना, वो मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू ही समझाऊंगी ताकि आपको प्रैक्टिकली भी समझ में आ जाए कि अमाउंट किस तरह से कैसे लिखनी है और आपको जर्नल एंट्रीज भी पता चल जाए। ठीक है, तो हमारा टाइम सेव हो जाएगा। मैं इसी को क्वेश्चन को लेकर चलूंगी कि ये दस रुपए फेस वैल्यू है, दस हजार शेयर्स मान लो कंपनी ने इशू किए हैं। ठीक है, और सारे के सारे शेयर्स लोगों ने सब्सक्राइब भी कर लिए, है ना। अब आपको एक छोटा सा हल्का सा कंसेप्ट मैंने पहले ये दिया था कि जब दस हजार के दस हजार शेयर्स ही लोग खरीदने के लिए तैयार हो जाते हैं तो उसे फुल सब्सक्रिप्शन का केस बोला जाता है। जब दस हजार से मान लो बारह हजार, दस हजार की जगह बारह हजार शेयर्स के लिए एप्लीकेशंस आ गई, लोग ज्यादा शेयर्स खरीदना मतलब ज्यादा लोग आपके शेयर्स खरीदना चाहते हैं, तो उस केस को ओवर सब्सक्रिप्शन का केस बोला जाता है। बिल्कुल इसी तरीके से मान लो कि सिर्फ आठ हजार शेयर्स ही आपके सब्सक्राइब हुए, मतलब सिर्फ लोग जो थे उन्होंने जितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया सिर्फ आठ हजार ही टोटल बना, तो उस केस को अंडर सब्सक्रिप्शन का केस कहा जाता होता है। ठीक है, ये जो ओवर सब्सक्रिप्शन का केस है ये थोड़ा सा इन डेप्थ समझने वाला है, तो इसे तो हम बाद में कवर करेंगे। अभी फिलहाल के लिए जो मैंने आपको एग्जाम्पल ली है वो फुल सब्सक्रिप्शन वाली ली है ताकि आपको जर्नल एंट्रीज आसानी से समझ में आ जाए। ठीक है, नेक्स्ट सेशन में हम फिर अंडर सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड कंसेप्ट्स भी डिस्कस कर लेंगे। तो देखो, फुल सब्सक्रिप्शन हुआ है, दस हजार शेयर्स कंपनी ने इशू किए थे, दस हजार लोगों ने सब्सक्राइब कर लिए, मतलब लोग खरीदने के लिए तैयार हो गए। अब दस रुपए से में से तीन रुपए कंपनी को एप्लीकेशन मनी की फॉर्म में रिसीव हो रहा है। अब हमने जो फर्स्ट जर्नल एंट्री पास करनी है वो क्या करनी है, क्योंकि हमने पब्लिक सब्सक्रिप्शन वाली थ्योरी जब पढ़ी है तो हमने समझा है कि एक स्केड्यूल्ड बैंक से खाता खोल लिया जाता है और कंपनी जितना भी पैसा रिसीव करती है वो उस स्केड्यूल्ड बैंक के थ्रू होता है, है ना, वो डेबिट होता है। तो हम जो जर्नल एंट्री पास करेंगे कभी भी कैश अकाउंट डेबिट नहीं होगा, हमेशा बैंक अकाउंट डेबिट ही होगा। टू अब किसे डेबिट करेंगे या सॉरी किसे क्रेडिट करेंगे, क्योंकि क्लास 11 में हमने किया है ना डबल एंट्री एस्पेक्ट। तो अब जो चीज क्रेडिट की जाएगी उसका नाम है शेयर एप्लीकेशन अकाउंट। एक और बात बताती हूँ, देखो हमने टू टाइप्स ऑफ शेयर किए हैं, एक हमने किया है इक्विटी शेयर्स, एक हमने किया है प्रेफरेंस शेयर्स, है ना। ये सेशंस भी आपको दिए गए थे ना। तो अगर आपको क्वेश्चन में स्पेसिफिकली दिया हुआ होगा कि इक्विटी शेयर्स इशू किए हैं कंपनी ने या प्रेफरेंस शेयर्स इशू किए हैं, तो ज्यादा कोई चेंज नहीं है, बस यहां पर शेयर के आगे इक्विटी या प्रेफरेंस ये वर्ड लिख देना है, ठीक है। तो एंट्री क्या बन गई, बैंक अकाउंट डेबिट टू जो भी शेयर है वो लिखकर शेयर एप्लीकेशन अकाउंट। अब क्योंकि हम नरेशन लिखते होते हैं तो हमें नरेशन लिखनी है। नरेशन क्या लिखेंगे, एप्लीकेशन, बहुत ही आसानी से एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड, बस इतनी सी, ठीक है। अब अमाउंट कितनी आएगी, देखो दस हजार शेयर्स थे और हमारी एप्लीकेशन कितने की थी, तीन रुपए की। तो आपने दस हजार को इस तीन से मल्टीप्लाई करना है, इस दस से नहीं मल्टीप्लाई करना है। जब एप्लीकेशन मनी रिसीव करना है तो एप्लीकेशन वाली आपकी जो इंस्टॉलमेंट है, जो वैल्यू है, उससे मल्टीप्लीकेशन करते हुए आप लिखोगे तीस हजार डेबिट में और तीस हजार क्रेडिट में, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। अब क्या करना है, अब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हमें ये पता है कि एक कंपनी की जो कैपिटल होती है वो उसकी लायबिलिटी होती है, क्योंकि हमने क्लास 11 में भी ये कंसेप्ट्स जब किए थे, अकाउंटिंग कंसेप्ट्स एंड कन्वेंशंस, तभी हमने ये समझ लिया था कि बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट में हमें ये क्लियर कर दिया गया था कि हमने कैपिटल को लायबिलिटी मानना है। अब कैपिटल अगर लायबिलिटी है तो अब यहां पर जो ये अमाउंट हमें मिला है इसे हमने एक ऐसे खाते में ट्रांसफर करना है जो कि ये लायबिलिटीज वाला एक्चुअल क्रेडिट बैलेंस हमें शो करेगा। तो अब हम क्या करेंगे, जो नेक्स्ट एंट्री करेंगे, जैसे क्लास 11 में करते थे कि सिर्फ इसके नीचे लाइन लगा दो। अब आप क्या लिखोगे यहां पर, जो अकाउंट यहां क्रेडिट हुआ है टू इक्विटी शेयर या to preference share application account, इस अकाउंट को अब आपने डेबिट कर देना है। क्या आ जाएगा यहां पर, शेयर एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट टू, यहां पर अब क्या आएगा, जो भी, फिर से जो भी है, अगर इक्विटी है तो इक्विटी वर्ड आगे आ जाएगा, अगर प्रेफरेंस है तो प्रेफरेंस आ जाएगा, लेकिन यहां मेन मुद्दा जो है वो क्या आएगा, Share Capital अकाउंट। तो देखो अब आ गया ना वो टू में, और जो चीज टू में होती है उसका कौन सा बैलेंस होता है, क्रेडिट बैलेंस होता है। समझ आ गया। लेकिन अब कितना ट्रांसफर करना है, देखो यहां मैंने तीस हजार के हिसाब से रिसीव किया था, तो हम तीस हजार को ही यहां पर ट्रांसफर कर देंगे। रेस्ट जैसे जैसे हम इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे हमें और नई नई चीजें पता चलती चली जाएंगी। अब यहां पर हमने करना क्या है, यहां हमने बस इतना सा कंसेप्ट लिखना है, amount of application transferred to capital account, share capital account. ठीक है, ये इतनी सी नरेशन हमने मेंशन कर देनी है। चलिए अब, अब ये एप्लीकेशन से रिलेटेड दो एंट्रीज हो गई। ठीक है, सबकी दो दो एंट्रीज होंगी, एप्लीकेशन से रिलेटेड दो एंट्रीज हो गई। अब हम बढ़ते हैं अलॉटमेंट से रिलेटेड दो एंट्रीज की तरफ। अब देखो मैंने अभी अभी आपको कुछ बोला था कि हम सिर्फ एप्लीकेशन मनी को पहले रिसीव कर लेते हैं, बाकी की जितनी भी हमारी अलॉटमेंट या कॉल्स होती हैं हम पहले उन्हें ड्यू करते हैं। अब ड्यू कैसे करना है, ड्यू करने के लिए कोई ज्यादा हार्ड रूल नहीं है। जैसे हमने अभी अभी एक एंट्री पास की है, share application account debit to share capital, अभी अभी हमने ये Journal एंट्री पास की थी ना, तो अब हमने क्या करना है, वहां पर एप्लीकेशन की जगह पर हमने अलॉटमेंट लिख देना है, रेस्ट सेम वही है, share allotment account debit to share capital account. अब यहां पर क्या आएगा, फिर से वही, अगर इक्विटी है तो इक्विटी शेयर अलॉटमेंट आ जाएगा, टू इक्विटी Share Capital हो जाएगा, अगर प्रेफरेंस है तो preference share allotment account debit to preference share capital account यहां पर लिखा हुआ आ जाएगा। और यहां अब क्या नरेशन लिखी जाएगी, यहां अब नरेशन लिखी जाएगी अलॉटमेंट मनी मेड ड्यू। ठीक है, अब अमाउंट कितनी आएगी, अब रिकॉल करो मैंने आपको अलॉटमेंट कितने की लिखवाई थी, मैंने आपको अलॉटमेंट तीन रुपए की लिखवाई थी, तो तीस हजार रुपए के हिसाब से ये ड्यू हो जाएगा। फिर आप इस पे लाइन लगाओगे। अब, अब हमने क्या करना है, मैंने आपको बोला था हम पहले ड्यू करेंगे फिर रिसीव करेंगे। जब कंपनी पैसा रिसीव करेगी तो दैट मीन्स उसका बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा। टू क्या लिखा आएगा अब यहां पर, जैसे हमने जब एप्लीकेशन किया था तो bank account debit to share application वाला ये एंट्री पहली आई थी, और इसके जैसी यहाँ अलॉटमेंट की जगह पर एप्लीकेशन लिखा हुआ वो एंट्री दूसरी आई थी, है ना। लेकिन अब आगे आने वाली में क्या है, उल्टा करना है। जो दूसरी वाली एंट्री है वो पहले होगी और जो पहली वाली एंट्री है वो बाद में होगी, लेकिन नाम ये जो कॉल वाले हैं या जो अलॉटमेंट वाले हैं वो आएंगे। तो अब यहां पर क्या लिखा हुआ आएगा, टू शेयर अलॉटमेंट अकाउंट, ठीक है। देखो वही फर्क है ना, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं हुआ ना, सिर्फ जो अभी अभी मैंने नंबर वन पर एंट्री पास की थी वो मैंने यहाँ नंबर टू पर कर दी, लेकिन क्योंकि ये अलॉटमेंट वाली है तो मैंने यहाँ पर अलॉटमेंट लिख दिया वर्ड। बिल्कुल इसी तरीके से जो मैंने दूसरी एंट्री पास की थी वो मैंने यहाँ पर अलॉटमेंट के केस में पहली एंट्री पास कर दी, लेकिन क्योंकि ये अलॉटमेंट है तो एप्लीकेशन की जगह पर मैंने अलॉटमेंट वर्ड लिख दिया। रेस्ट सब सेम है कि इसमें ये क्या हुआ, पहले ड्यू हो गया है और अब अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड, ठीक है। अब यहां क्या करेंगे, तीस हजार हमें रिसीव हो गया। हम एक बार बहुत ही सिंपल सा केस, सारा फुली सब्सक्राइब हुआ है, सब लोग सब कुछ पे कर रहे हैं, तो बहुत ही सिंपल से केस से सिर्फ हमारी इन Journal entries को हम समझ रहे हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो क्या होगा। अब नेक्स्ट हमने हमारी फर्स्ट कॉल पर आना है, जो कि मैंने आपको टू रुपीज की बताई थी। अब क्या करना है, उसे भी पहले ड्यू करो फिर रिसीव कर लो। तो अब कॉल आ गई ना, तो अब आपने क्या करना है, अब आपने अलॉटमेंट की जगह पर शेयर फर्स्ट कॉल लिख देना है। तो जर्नल एंट्री क्या आएगी, share first call account debit to share capital account, ठीक है। अब क्योंकि वो दो रुपए के हिसाब से थी तो ten thousand multiply by two rupees twenty thousand आ जाएगा। और नरेशन क्या आ जाएगी, नरेशन आ जाएगी first call money made due, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब हमने क्या करना है, अब हमने हमारी इस कॉल मनी को रिसीव करना है। तो जैसे ये रिसीव किया था बिल्कुल उसी तरीके से कर लो, लेकिन लिखा क्या आएगा, bank account debit to share first call account. और यहां क्या लिखा हुआ आएगा नरेशन में, first call money, first call money received, ठीक है। और यहां क्या लिखा हुआ आ जाएगा, बीस हजार हमने रिसीव कर लिया। बिल्कुल इसी ही तरीके से अब क्योंकि दो कॉल्स थी, फर्स्ट कॉल हमने रिसीव कर ली, अगर कंपनी सेकंड कॉल भी करती है तो वो उस वक्त भी क्या करेगी, पहले सेकंड कॉल को ड्यू करेगी, अब क्योंकि सेकंड लास्ट है, उस वक्त फेस वैल्यू पूरी हो रही है, तो हमने अब क्या करना है, जब सेकंड कॉल को ड्यू करना है, जैसे यहाँ फर्स्ट कॉल लिख दिया था, यहाँ अब हम लिखेंगे सेकंड कॉल, लेकिन इसके साथ हमने सेकंड एंड लास्ट लिखना है। Share second and last call account debit to share capital account. फिर से वही ये आ गया शेयर, इसे फाइनल कॉल भी लिख सकते हैं, सेकंड एंड लास्ट की बजाय हम सीधा ये भी लिख सकते हैं। तो यहाँ नरेशन हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, share final call money made due. ठीक है, अब यहाँ फिर से वो दो रुपए के हिसाब से थी, तो हमने क्या किया, बीस हजार को ड्यू कर लिया। और जब हम इसे रिसीव करेंगे तो हम एंट्री करेंगे bank account debit to share, फिर से वही, अगर फाइनल कॉल लिखा है तो टू शेयर फाइनल कॉल लिखा हुआ आ जाएगा, अगर share second and last call लिखा है तो यहाँ पर to share second and last call account twenty thousand, twenty thousand यहाँ लिखा हुआ आ जाएगा, और यहाँ आ जाएगा शेयर फाइनल कॉल या जो भी आपने यहाँ यूज किया है मनी रिसीव्ड, रिसीव्ड। ठीक है, तो कुछ इस तरह से ये जो Journal entries हैं वो की जा सकती हैं। सिर्फ आपने एक बात का ध्यान रखना है कि एप्लीकेशन के केस में पहले कंपनी पैसा रिसीव कर लेती है, बाद में Share Capital वाले अकाउंट में ट्रांसफर करती है। रेस्ट अलॉटमेंट और कॉल्स के केस में पहले ड्यू करती है और फिर रिसीव करती है। तो अभी आज के इस सेशन के लिए हम सिर्फ इतना ही कवर करेंगे, एक बहुत ही सिंपल से मैनर में हमने इतना कवर जो किया है, मुझे उम्मीद है कि वो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। आपको ये Journal entries याद होनी चाहिए, तभी हम आगे बढ़ पाएंगे और बहुत ही आसानी से नेक्स्ट जो टॉपिक्स हैं उन्हें समझ पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, जिसमें हम इस चैप्टर को आगे फर्दर और कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ, सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है, शेयर कीजिए वीडियोस को, लाइक कीजिए वीडियोस को, do comments also. Thank you so much and have a nice day.